असलाम अलेकुम सब कैसे हैं उमीद है सब ठीक होंगे आज मैं आपके लिए लाई हूँ चिकन वेजीटेबल रोल चिकन वेजी रोल बनाने के लिए जिन चीजों की जूरत है बनकोबी एक कप मतर आदा कप गाजर आदा कप प्याज एक बड़े साइस की अंडा एक चिकन आदा कप लाल मिर्च कुटीवी दो टी स्पून हरी मिर्च एक टी स्पून पुदीना दो टेबल स्पून अजवाइन चुटकी नमक टेस्ट के इसाब से जीरा क्रश किया हुआ एक टी स्पून वायज़ अब बारियत यहीं मिक्सिन की एक बॉल ले ले उसमें चीजे मिक्स कर लें जिसमें रखाने रहें मंगो भी चीकन एक कप मटर आधा कप जो मैंने पहले से गाजर ये भी मैंने पहले से बॉयल करके क्रश करके रखी हुई थी प्याज अंडा जो मैंने पहले से बॉयल कर दीना बरीकर मिर्च कुटी लाल मिर्च जीरा नमक अजवाइन एक चुटकी सफेद मिर्च प्लैक मिर्च दो चुटकी अब इसको करते हैं अच्छी तरह मिक्स यह बहुत मज़े के बनेगे हैं जवाइन डालने से इसका टेस्ट अच्छा आता है यह लिए रोल पटी अब इसको करते हैं यह लिए रोल पटी अब इसको करते हैं इसको फिलिंग करते हैं यह पटी है इसको इस तरह रखना है तिर्चा ताके आपका रोल जो है वह बिल्कुल सही उसका आए शेव आए इस तरह करके यह थोरा सा इसे बंद किया इदर से बंद किया और ऐसे आपने ग्रैप कर देना है यह थोरा सा यह मैदा जो मैंने एक चमच मैदा उसमें थोरा सा पानी डालके उसका बना गिया था पारी आती है फ्राइ करने की फ्रेम ओन करेंगे मीडियम फ्रेम बेस को फ्राइ करना है वाईल हो गया ग्राम अब इसको फ्राइ करते हैं बिसमिल्लाव आप आप कर दो कर दो इसको गोल्डन होने तक प्राइ करने हो अच्छे से क्रिस्पी मज़ेदार से आपके चिकन वेजी रोल रेडी हो जाएंगे इसको निकालते हैं ये मज़ेदार से क्रिस्पी चिकन वेजीटेबल रोल रेडी हैं इसके लिए मैंने साथ इसके डिब बनाई हैं इसके साथ सॉब करें मज़ेदार से अगर ये आज की मेरी रेडी रेस्पी आपको पसंद आई हो तो जरूर लाइक कीजेगा सबस्क्राइब कीजेगा और अपनी दौाओं में मुझे याद रिखीगा अलाफिज